नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में राजस्थान नई भर्ती अपडेट, नर्सिंग विभाग की भर्ती दोस्तों, और बड़ी अपडेट है ये अपने आप में। और पूरी अपडेट क्या है समझा देते हैं आपको, कौन सी भर्ती है, कब तक आएगी, सिलेबस वगैरह क्या होगा और क्या कुछ अपडेट है जो पूरा का पूरा आप लोगों को समझाते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर देखिए चिकित्सा विभाग राजस्थान नई नोटिफिकेशन का जो प्रारूप है वो तैयार कर लिया गया है और जल्द ही राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को अभ्यर्थना भेजी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, सीएचओ जो भर्ती है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर भर्ती, उसके लिए जो है प्रारूप जल्द बना करके भेज दिया जाएगा। किसको? कर्मचारी चयन बोर्ड को। और ये पूरा अपडेट रहा आप लोगों के सामने। देखिए यहाँ पर फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी, सीएचओ भर्ती विज्ञप्ति जारी कराने को लेकर स्वास्थ्य भवन पर प्रदर्शन, नई कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर भर्ती से जुड़ी बड़ी खबर। और all India student medical association यानी कि जो भरत बेनीवाल हैं उन्होंने ये प्रदर्शन किया स्वास्थ्य भवन पर और इसको लेकर के किया कि सीएचओ की नई भर्ती है वो जल्द विज्ञप्ति जारी की जाए। इसी को लेकर के ये यहाँ पर देखिए, और निदेशक जो हैं उनसे मुलाकात हुई है, वार्ता हुई है। पुरानी भर्ती की वेटिंग लिस्ट, स्पोर्ट्स सूची और गाइडलाइन जारी करने की मांग यहाँ पे की गई है। इनको लेकर के भी यहाँ पर बात की गई है। और विज्ञप्ति का प्रारूप आज शाम या कल तक अधीनस्थ बोर्ड को भेजने का आश्वासन यहाँ पर एनएचएम जो परियोजना निदेशक हैं उनकी तरफ से दिया गया है। दिसंबर तक भर्ती जो है पूरी कराने का आश्वासन भी यहाँ पे मिला है। यानी कि दोस्तों जो प्रारूप है, विज्ञप्ति किस तरीके से होगी और जो प्रारूप है वो भेजने पर सहमति बनी है। आज या कल में या परसों तक दो तीन दिन के अंदर जो सारी की सारी चीज़ें हैं वो तय हो जाएंगी। और ये कर्मचारी जो बोर्ड है उनको भिजवाने के लिए सहमति यहाँ पर दी है भरत बेनीवाल के साथ वार्ता में। खुद भरत बेनीवाल ने क्या कहा है वो सुन लीजिए। यहाँ पर देखिए, स्वास्थ्य भवन पर नई सीएचओ भर्ती पैंतीस सौ इकतीस पदों पर जारी कराने को लेकर के प्रदर्शन किया गया और उसमें वेटिंग लिस्ट भी जारी कराने की मांग की गई, स्पोर्ट्स की लिस्ट भी जारी कराने की मांग यहाँ पर की गई है। साथ ही कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की जो गाइडलाइन है, किस तरीके का वर्क है, किस तरीके की सारी चीज़ें हैं, उनको लेकर के भी प्रदर्शन यहाँ पे किया गया। एनएचएम के जो परियोजना निदेशक हैं सुरेश नवल जी, उनसे वार्ता हुई है और वार्ता के दौरान विज्ञप्ति का प्रारूप और रोस्टर चार्ट आज शाम या कल तक राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को भेजे जाने पर सहमति यहाँ पर बनी है। यानी कि दोस्तों जो रोस्टर जो चार्ट है, विज्ञप्ति का जो नोटिफिकेशन है बोर्ड को जाएगा, जितने पैंतीस सौ इकतीस जो पद हैं उसमें से किस कैटेगरी को कितनी सीटें मिल रही हैं, विधवा, डाइवोर्स, पीएच, एक्समैन, सारा का सारा जो प्रारूप है वो बना करके कर्मचारी चयन बोर्ड को भेजा जाएगा और कर्मचारी चयन बोर्ड उसके बाद भर्ती की विज्ञप्ति जारी यहाँ पे कर सकता है।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये और भरत बेनीवाल के अकॉर्डिंग ये जानकारी है और इसमें बताया गया है कि भर्ती किसी भी सूरत में दिसंबर तक पूरी होनी चाहिए ताकि जनवरी में ब्रिज कोर्स यहाँ पे करवाया जा सके। स्पोर्ट्स की सूची कुछ खामियों के कारण अटकी हुई है। वैलिड स्पोर्ट्स अभ्यर्थियों की सूची जारी कराने का भी आश्वासन यहाँ पे दिया गया है, क्योंकि दोस्तों स्पोर्ट्स की सूची में दिक्कत यहाँ पे आती है कि जो कैंडिडेट्स होते हैं, जितने भी जो अभ्यर्थी स्पोर्ट्स से अप्लाई करते हैं, उनमें अधिकतर जो हैं कुछ एक लोगों को छोड़ करके बाकी जो लोग होते हैं वो जो फेडरेशन होती हैं, प्राइवेट फेडरेशन से सर्टिफिकेट लगाते हैं, तो वो सर्टिफिकेट क्या होता है उनका मान्य ही नहीं होता। एक तरीके से आप लोग फेक या फर्जी सर्टिफिकेट कह सकते हैं, ऐसा अमूमन लोग करते हैं। और यही वजह होती है कि स्पोर्ट्स के वेरिफिकेशन में कराने में दिक्कत आती है। फेडरेशन से पैसा लेकर के लोग, दे कर के लोग बनवा लेते हैं फर्जी सर्टिफिकेट आठ दस बीस पचास हज़ार रुपये में, फिर वो फेडरेशन मना कर देता है कि हमारे पास ये खेला ही नहीं है, इसकी कोई रैंक नहीं है, फिर वो क्या होता है कि कहीं का भी नहीं रहता। यही वजह है कि तमाम जो भर्तियां हैं उसमें स्पोर्ट्स की जो इस लिस्ट है वो यही दिक्कतों की वजह से रुकी रहती है। अब इसमें भी दूसरी सेकंड जो वेटिंग लिस्ट है उस पर फाइल चला दी गई है। स्पोर्ट्स की सूची के बाद वेटिंग लिस्ट जारी यहाँ पे की जाएगी, यानी कि सबसे पहले क्या होगा कि स्पोर्ट्स की सूची आएगी, उसके बाद दूसरी जो वेटिंग लिस्ट है वो जारी की जाएगी। गाइडलाइन को लेकर भारत सरकार को पत्र लिखा गया है, पत्र का जवाब आते विभाग की मीटिंग होगी और उसके बाद गाइडलाइन जारी यहाँ पे कर दिया। कुल मिलाकर बात ये है, आप काम की बात ये है, पैंतीस सौ इकतीस जो भर्तियाँ सी एच ओ की आ रही हैं इसी महीने में या अगले महीने के शुरुआत में आप लोगों को विज्ञप्ति है मिल जाएगी निश्चित तौर पर। इसके अलावा दोस्तों अगर बोर्ड ने सब कुछ ठीक ठाक रहा तो बोर्ड अक्टूबर में परीक्षा आयोजित करवा सकता है। दो महीने का आप लोगों को टाइमिंग मिलेगा, दो ढाई महीने का, दस पंद्रह दिन इसके हैं। तो आप लोग ये जो टाइम है इसको ख़राब ना करें। जो सी एच ओ का जो सिलेबस है, ठीक है, सी एच ओ का सिलेबस है कम से कम जो आप लोगों का जो पिछले बार जो 2020 की जो भर्ती थी सी एच ओ की, उसमें जो परीक्षा हुई थी दोस्तों, वो सिलेबस कम से कम जो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो था वो आप लोग ज़रूर तैयार करके रखें। इसके अलावा जो करंट का या जो योजनाएं हैं सरकार के स्वास्थ्य से रिलेटेड जो योजनाएं हैं उनको भी आप लोग तैयार करके रखें। अगर चेंज कुछ होता है तो राजस्थान जीके का जो वेटेज है वो थोड़ा सा बढ़ाया जा सकता है, अन्यथा पूरा का पूरा जो सिलेबस है जो आप लोगों का पिछले बार का था वही सी एच ओ का रहेगा। जी एन एम आल्सो अप्लाई, ठीक है, जी एन एम वाले भी एप्लीकेबल होंगे, तो वो लोग भी अपनी तैयारी करें। जिन्होंने बी ए एम एस कर रखा है वो भी होंगे, ठीक है, बाकी नहीं होंगे, ठीक है दोस्तों, जिस तरीके के सी एच ओ में लिए जाते हैं वो। तो ये है जानकारी आप लोगों के लिए। अपनी तैयारी करें, जी एन एम वाले जितने भी लोग हैं वो भी तैयारी करें, बी एस सी नर्सिंग वाले भी तैयारी करें, सब अपनी तैयारी में जुट जाएं। ये ना कहें कि सिलेबस आएगा तब कर लेंगे, विज्ञप्ति आएगी तब कर लेंगे, या कुछ और चेंज होगा तब कर लेंगे। कम से कम जो आप लोगों का सब्जेक्ट का है, वो तो कम से कम आप लोग तैयार करके रखें। अगर आप लोग का सब्जेक्ट का तैयार कर लेंगे तो जब तक विज्ञप्ति आएगी, सिलेबस अगर रिवाइज होता है वो आएगा, तब तक आप लोगों को बहुत बेनिफिट होगा। यानी कि जो चेंज कुछ हो भी गया तो वो चेंज वाले टॉपिक ही कम से कम आप लोगों को पढ़ने पड़ेंगे। इसलिए क्या है, तैयारी ज़रूर कर दें, शुरुआत कर दें आज से ही, अभी से ही, क्योंकि विज्ञप्ति आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलेगी। तो ये ना सोचें कि पता नहीं कब आएगी। काफ़ी सारे लोग हैं डीमोटिवेटेड हैं मेडिकल विभाग के, उनका एक ही कमिटमेंट रहता है। एक तो पहले सोच को दोस्तों आप लोग ख़त्म करिए कि पता नहीं भर्तियां कब आएंगी। काफ़ी सारे चांसेज हैं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं जितना राजस्थान में आप लोगों को चांस मिलता है हर एक विभाग की भर्तियों का, उतना किसी दूसरे स्टेट में नहीं होता है। ये फैक्ट है। पाँच साल के अनुभव के आधार पर कह रहा हूँ कि राजस्थान जितना जॉब्स जो सरकारी नौकरियां हैं किसी स्टेट में नहीं होती। लेकिन आप लोगों की जो सोच है एक तरीके से अलग बनी हुई है, विशेष करके चिकित्सा विभाग की। ठीक है, बताइए किस विभाग ने A N M G N M भर्ती बारह साढ़े बारह हज़ार पदों की निकाली थी, किस स्टेट में ने साढ़े बारह हज़ार पद सरकारी तौर पर भर्ती किया हो? एक भी अगर उदाहरण हो आप लोगों का तो बता दीजिए कि उसने परमानेंट भर्तियाँ साढ़े बारह हज़ार की की है। हालांकि दूसरी भी भर्ती आएगी, फार्मासिस्ट की भी आएगी, तमाम भर्तियाँ आएंगी, बशर्ते आप लोग मेहनत करते रहिए। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।